हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको Oasis 2002 की कोरियन रोमेंटिक मुवी एक्स्प्रेन करने वाला हूँ इसके IMDb rating 7.9 है इसका मतलब यह सही मुवी है कैसे दो लोग एक दूसरे को accept करते हैं और उसके बाद अपनी जो खामिया होती है उन पर काम करते और एक दूसरे को अच्छे से लाइव जीने के लिए इंस्पायर करते हैं यह इस मुवी का प्रिमाइस है मैं अब आपको कोई भी स्वॉलर ने देना चाहता पर जब आप इस वीडियो को देखेंगे तब आपको मजा आएगा मुवी स्टार्ट होती है और हमें हमारा मेन कैरेक्टर दीखता है इसका नाम हम के रखेंगे के जो होता है वो अभी अभी जेल से वापस आया है वो एक बस टॉपर खड़ा होता है और एक आदमी से सिगरेट मंगता है वो शिगरेट पीता है और उसे इस जगह का पता पुछता है उसके बाद इसी जगह एक आदमी स्टीट पर स्वेटर सेल कर रहा होता है तो एक स्वेटर रोबाय कर लेता है फिर केको जहा जाना होता है उस बिल्लिंग में पहुच जाता है वहाँ जाकर दरवाजे के बाहर वो खड़ा होता है और सप्राइज वो उसने करने वाला होता है पर जो लेडी उससे बाहर निकलती है वो उससे डर जाती है क्योंकि वो के को नहीं जानती और के भी इससे अंजान होता है कि actual में अपनी family से मिलना हुआ होता है पर वो अब वहाँ नहीं रहते वो उस lady से पुछता है कि वो कहा गए तुम ही कुछ पता है या नहीं पर वो उसे कुछ भी नहीं बता होता कि हमें फिर एक super shop में दिखाए गया है वो बहुत ही भुका होता है तो वो tofu मांग रहा होता है पर वहाँ available नहीं होता नेक super shop में जब जाता है तो वो directly उसे खाने लग जाता है shop का जो मालिक होता है वो उसे ऐसे भीना पैसे के वो दे देता है वैसे भी के के पास पैसे होते ही नहीं है के फिर एक phone booth के पास आता है वहाँ कुछ लड़कया होती है जो बात कर रही होती है वो उनसे पैसे मांगता है क्योंकि उसे कॉल करना होता है वो लड़कया उसेiggerन कर देती है और वहाँ से चली जाती है राद में हमें दिखता है कि restaurant में वो बैठा है और पुलिस को call कर दिया गया है वो वहाँ खाना खाता है और पैसे नहीं देता वो उन्हें कहता है कि प्लीज ऐसा मत करो पुलिस को मत call करो वो उसे पुछते हैं कि अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं थे तो तुमने क्यों खाना खाया वो कहता है कि मेरा ब्रदर की शौप यही थी मुझे लगा कि मैं अपने ब्रदर को कॉल कर दूँगा वहाँ आ जाएगा और पैसे दे देगा उन्होंने इसे बहुत साले कॉल करने के लिए परमिशन दी हुती है पर किसी का भी कॉल नहीं लगता पुलिस जब वहाँ आती है तो यह भागने कोशिश करता है पर भाग नहीं पाता जब पुलिस के का रेकर निकलती है तो यह पता चलता है कि पहले भी वो ट्रबल में आ चुका था किसी आदमी को उसने असौल्ट किया था उसके बाद अटेंटेंट रेप और एक आदमी को मार दिया था वो अनिंडेंशनली था पुलिस वेर की एक से पुछती है कि दो साल के लिए तुम जेल में थे तो किसी वज़े से थे केज होता है उसने एक आदमी को मार दिया होता है केज होता है कि सुभा होने वाली थी पर मुझे कुछ दीख नहीं रहा था और वो बीच में आ गया तो मैंने उसे कुचल दिया था यह accidentally होता है पर फिर भी केज वहाँ से भाग चुका था इसी वाज़े से उसे यह दो साल की जेल हुई थी पुलिस उसे कहती है कि तुम्हें घर जाना चाहिए था क्या कहता है कि मैं वही जा रहा था पर मेरे फैमिली का address चेंज हो गया था इसी वाज़े से यह सब ट्रबल हुआ है केका ब्रदर का नंबर पुलिस के पास होता है तो उसे वह कॉल कर देते है केको लेने वह आ जाता है कि हमेशा ट्रबल में आता रहता है तो अभी अभी उसके ब्रदर ने उसे help कि है तो उसका ब्रदर उसे कहता है कि प्लीज मेरी life disturb मत करो केकी मदर होती है ब्रदर होता है और sister-in-law भी होती है यह एक छोटा सा प्लेस होता है तो के बुछता है कि इतना छोटा सा प्लेस क्यों है मदर ने यह थी कि हमारी financial situation इतने आच्छी नहीं थी इसी वज़े से हमें घर सेल करना पड़ा जो sweater के ने बस्टॉप पर पाय किया था वो अपनी मदर के लिए उसने लाया था वो अपनी मदर को पहना था उसकी मदर वरी करती है क्योंकि उसने खुदने sweater नहीं पहना था केकी पेर गंदे होते है और floor वो खराब कर देता है उसकी sister-in-law उस पर उसे डागती है उन्हें अब सब को question बढ़ता है कि के को अब कहा रखा जाए क्योंकि यह बहुत ही छोटा सा घर होता है केका जो बड़ा बदर होता है वो एक car repairing shop चलाता है वो ही वो उसे जगा दे देते है दूसरे दिन हमें दिखता है कि के अपने बदर की shop पर है और अपने friends को call कर रहा है अभी उसके जो भी सब friends है उनके number change हो गए और जो उसका call उठा रहे है वो उससे hangout करने में उतना interested नहीं है केका बदर उससे कहता है कि तुम ऐसे ही नहीं जी सकते जो भी कहा वो कह दिया जो भी करा वो कर दिया तुम्हें अब बड़ा होना चाहिए चोटे बच्ची की तरह मच जी हो एका बड़ा परदर फिर केक को एक shop में लेकर आता है food delivery का यह job होने वाला होता है वो job उसे वो देने वाले होते है यह बीच में बोलता है तो उसका बड़ादर उसे बहुत ही डाटता है और यह job फिर उसे मिल जाता है वो owner से कहता है क्या मैं कल से start कर सकता हो उसे एक काम होता है जो खतम करकर वो कल से अपना job जोईन करने वाला होता है नेक सिन में हमें दिखता है कि एक बड़ा सा fruit का टोकरी लेकर वो एक घर आता है जिस घर बर वो आता है वहाँ के लोग move कर रहे होते है वहाँ वो हमारी second lead character क्रीम को देखता है यह जो होती है इसे celebrate policy होती है यानि कि इसके हाथ और पे सब abnormal होती है क्रीम जो होती हो जल फिर नहीं सकती बहुती कम बोलती है के उसमें थोड़ा सा interested हो जाता है उसका नाम वेकरा पुछता है तब एक आदमी वहाँ आता है क्रीम का यह brother होता है वो के से पुछता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो तुम कोन हो क्रीम का प्रदर उसमें चीर जाता है वो कहता है कि मैं सिर्फ वीशच देने के लिए आया हो वो कहता है कि हमें तुमसे कुछ भी लेना देना नहीं है उसे निकल जाने के लिए पोलता है एक तुम मोवइन कर रहे हो तो के नेची ही रुखता है क्रिम का बदर जब जा रहोता है तो क्रिम के बदर से पूछता है कि तुम मूविन कर रहे हो पर उस लड़की को नहीं लेकर जा रहे है क्रिम का बदर करता है कि तुम्हें मैंने निकल जाने के लिए बोला था क्यों तुम यहां हो वो से आंसर नह वगरे का काम के करता है। जब रात होती है उसका सब काम काम हो जाता है। अबने बाइक लेकर वो क्रीम के घहर पर आता है। वो नेजी रुखते हो और वहां से निकल जाता है। रस्ते में जाते जाते एक मुवी की shooting car में हो रही होती है यह वो देखता है और उनका पीछा करने लग जाता है वो उसे frame से निकल जाने के लिए बोल रहे होते है पर वो यह नहीं करता उसका ध्यानने होता और उसका accident हो जाता है जब वो घर आता है तो उसका प्रदर उसे बहुत डाटता है उसका प्रदर उसे कहता है कि तुम्हें क्या जरूरत थी रात में डिलोरे की बाइक लेकर कही कही घुमने की जॉब खतम हो गया तो मैं डारेक्ट लिए घर आना चाहिए उसके सिस्टर इनलोज उसे मलंबट्टी कर रही होती है फिर वो कहती है कि मुझे एक कहना तो नहीं ज़ाए पर हमारे लाइफ बहुत ही सही थी जब तुम जैल में थे हम मैं इसको खोई बोलने पाता पर जब तुम हमारी लाइफ में नहीं होती है तो हमारी life बहुत ही easy होती है next day के flower लेता है और cream को flower देने के लिए जाता है दोर को ओपन नहीं कर रहा होता तो उसकी neighbor वहाती है उससे वो flower लेती है और कहती है कि मुझे किसी को अंदर लेकर जाने के लिए allowed नहीं है वो जब यह door open कर रही होती है तब इसकी चावी एक कुंडी के नीचे होती है तो यह के देख लेता है अब के नहीं देख लिया है कि चावी कहा रखे जाती है यह चावी ओठा लेता है और डोर open करकर अंदर आ जाता है क्रीम उससे थोड़ी से ढर जाती है तो ओ कहता है कि तुम्हें डरने ही कोई भी ज़रूरत नहीं है मैंने तुम्हें यह flower बेचे थे क्या तुम्हें यह flower अच्छे लगे है वो उससे कहता है कि तुम बहुत ही beautiful हो तुम मुझे बहुत ही अच्छे लगती हो वो उससे अफिर अपना number देता है वो उसके mirror पर वो number लगा देता है और कहता है यह जब भी लगे तुम मुझे call कर सकती हो उसके pair को हाथ लगा लेता है वो फिर उससे जबर्दसी करने कोशिश करता है वो रेजिस्ट करती है पर वो कहता है यह सिर्फ relax रहो कुछ भी नहीं होगा क्रीम फिर थोड़ी दिर बाद बेहोश हो जाती है कि कुछ करने से पहले ही वो बेहोश हो गई होती है तो के बहुत इडर जाता है वो फिर उससे बात्रूम में लेकर जाता है कुछ पानी से उससे नयालाता है जिससे वो फेसे होश में आ जाती है फिर वो वहाँ से निकल जाता है नेकसिन में हम देखते है कि क्रीम जिस घर पर रह रहे हुथी है उसके नेबस वहाँ थे नेबस के घर पर बच्चे होते है और उन्हें अकेला टाइम नहीं मिलता इस वज़े से इस घर में आकर अब वो इंटिमेट होने वाले होते है उसमें से वारत कहती है कि वो देख रही है आदमी कहता है उससे क्या फरक पड़ता है और दोनें इंटिमेट हो जाते है क्रीम जो होती है अब वो तैयर हो रही होती है उसका ब्रदर उसे लेने के लिए आया हुआ होता है उसका ब्रदर जब आता है तब ये दोनों उसके नेबर बहुत ही डर चाते है उसके ब्रदर को कुछ बतानी चलता है और फिर हमें दिखता है क्रीम को वो अपने घर लेकर आता है यह बहुत ही अच्छी सी building होती है और बहुत ही अच्छे से flat में हो रहता है actual में आज उसके brother यह flat का inspection उने वाला होता है यह जो building होती है यह handicap logo के लिए होती है क्रीम को cerebral palsy है इसी वज़े से उन्हें यह government ने flat दिया था इसका मतलब है उन्हें क्रीम का खैल रखना चाहिए पर यह नहीं कर रहे है वो अपने flat में उसे नहीं रहने दे रहे है क्रीम का brother जब रात होती है तब उन्हें old house में उसे छोड़ कर जाता है क्रीम का brother उसके लिए care करता है उसे कहता है कि तुम्हें जो भी खाना हो अपने neighbor को बता देना हम उसे 200 के देते है monthly जब रात होती है तो क्रीम केक को call करती है उसे कहती है कि मुझे तुमसे कुछ पूछना है नेक दिन फिर केक क्रीम से मिलने आता है उसे पूछते है कि तुमने मुझे वो flowers क्यों लाये थे वो कहता है कि ऐसे ही उसका पीछे कोई फिर reason नहीं होता जैसा हमने देखा है कि उसे जो भी लगता है वो गुक करता है फिर के उसे बातचित करने लग जाता है और कहता है कि एक general था उससे 18 generation से में हो ज़रा बहार जाते है उसे यहाँ घोटन महसुस हो रहे होती है फिर वो उसे terrace पर लेकर आता है तोरे time देख वो हाँ hangout कर दे है और फिर के अपने family के पास आजाता है उसकी family pasture के पास आयो होती है और वो cake के लिए pray करते है क्रीम ने cake को पोचा होता है कि वो क्या करता है उसे काम करने वाले आदमीं अच्छे लगते है इसे वज़े से अपके अपने ब्रदर के पास आता है उसे वो job मांगता है उसका ब्रदर उसे seriously नहीं ले रहा होता तो वो कहता है कि मैं मैंनत करूँगा तु मैं कर सकते हो तो मैं भी कर सकता हो यह उसे अश्वर करता है और फिर उसका ब्रदर उसे वहाँ job दे देता है नेक्स दिन क्या क्रीम से मिलने के लिए आता है उसके जो भी सब कपड़े वेगरा होता है वो वो दोता है क्रीम का फिवरेट कलर वाइट होता है वो कैसे भी अपना फिवरेट कलर पुछती है उसे बीन्स खाना अच्छे नहीं लगता ये भी ओके थी है ये भी उसे क्या पसन है, क्या ना पसन है ये सब बाते करता है तब वहाँ क्रीम की नेबर आती है नेबर उसे पुछ थी है कि मैंने कुछ आवाजे सुनी थी क्रीम कहती है कि मैं सिर्फ रेडियो सुन रही थी कोई भी आवाजे नहीं है उसके नेबर उसे कहकर जाती है कि उसे आज बहार जाना है तो रात में वो खाना नहीं देने वाली क्रीम को भी इससे जादा कुछ प्रॉल्म नहीं होता जब रात होती है तो केक क्रीम के लिए गाना गारा होता है क्रीम के रूम में एक पेंटिंग होती है जिस पेंटिंग को देखकर वो बहुत ही डर जाती है यह जो पेंटिंग होती है यह Oasis के होती है याने desert के हुथी है इस painting में एक indian ओरोद होती है जो अपने बेटे के साथ एक हाथी को लेकर जा रही होती है क्रीम कहती है कि मैं इस painting से बहुत ही डर जाती हूँ के फिर उससा कहता है कि अब मैं magic करूँगा और तुम्हारा जो भी डर है वो निकालूँगा लिए है क्रिम उसे कहती है कि तुम्हारा वोइस बहुत ही आच्छा है तुम्हारा फेस उतना अच्छा नहीं है इस पर यह दोनों हसने लग जाते हैं नेक जिन के अपने प्रदर के शौप से कुछ पैसे चुरा लेता है वो चुरा कर आज डेट पर जाने वाला होता है वो क् कर वह थमादा कर वह हसने लग जाती है कि उससे पूछता है पर उससे नहीं बताती हैGR फिर इस य्जिक से रिस्टार्न में लेकर आता है पर वहां की जो owner होती है उससे प्रॉलम हो जाता है उसे एक passport करना अच्छा नहीं रखता इस वज़े से उससे निकलने के लिए बोलो एको गुस्सा आता है पर वो अपनी गुस्ते को कंट्रोल कर लेता है और वहां से चला जाता है आज संड़े होता है तो के क्रीम को अपनी ब्रेदर की शॉप में लेकर आता है वहां पर इन दोनों को नुडल्स बहुत ही अच्छे लगते है तो इस नुडल्स का वो पार्सल आर्डर करता है कि एको थोड़ी देर बाद कॉलाता है और उसके सिट्रिन लॉग को पता चल गए होता है कि उससे पैसे चुराएं था इससे जरा डिस्टब हो जाता है उस पूछती है क्यों तुम्हारा मोरट कांड़ हो गया क्ये फिर अपना मोर्ट difference कर लेता जब एक खाना खा रहे होते हैं, तो के उसे खाना खिलाता है, यह फिर क्रिम को कहता है, मुझे एक सपना आया था, इस सपने में तुम्हारी जो पेंटी है, उसमें के जो सब लोग है, यानि यह इंडियन और उसका बेटा और इलिफंट, यह सब जिन्दा हो चुके थे, वो स फिर गाड़ी में म्यूजिक लगाता है, क्रिम को उठाता है, और वही डांस करने लग जाता है, जब यह दोनों घर आते हैं, तो क्रिम इमेजिन करती है, वहाँ वो इंडियन लेडी, एक चोटा सा लड़का और इलिफंट, यह सब है, और उसके एदगे, वो नाच रहे है जब यह डांस खतम हो जाता है, तो वो एक दूसरे को किस कर रहे है, ऐसा वो इमेजिन करती है, दात में जब कि अपने ब्रदर के शॉप में फिर से वापस आता है, तो उसका ब्रदर वहा होता है, वो उसका चीड रहाता है, क्लाइन के गाड़ी लेकर वो चला गया था, उ उसे वो अच्छे से रेडी कर रहा होता है, उसे कहता है, कि एक अच्छे से प्लेस पर हम जाने वाले है, वो एक बड़े होटेल में उसे लेकर आता है, और फिर मैं जो से कहता है, मेरे ब्रदर की पार्टी में आया हूँ, उसके ग्रैंड मदर जो होती है, उसका आज इसमें कोई friend वेगरा आलाओड नहीं है वो कहता है तो फिर मैं भी यह से निकल जाओंगा उसके ब्रदर फिर उसे एक corner में लेकर आथे उसे फिर से पुछते हैं कि यह कौन है फिर वो उसे सच्चा ही वता देता है उसका ब्रदर उसे कहता है कि तुम मुझे गिल्टी मेहिसूस करा रहे हो एक्चुल में केने उस आदमी को नहीं मारा होता गब रात हो दिये तब ये सब ब्रदर डंक हो जाते है और इसका बड़ा ब्रदर जो होता है वो काड़ी चला रहा होता है उसने एक्रीम के फादर को मार दिया होता है और फिर वो हीट एंड रन करके रवाहा से बाग जाते है जब पुलिस इन सब को पकड़ ले थी है तब कि वोलेंटियर करता है और कहता है कि मुझे जेल में जाना है क्योंकि जो बड़ा ब्रदर होता है ये फैमिली को प्रोवाइड करता है अगर वो जेल में गया तो सब प्रॉलम हो जाएगा तो के ने ही प्रिजन में जाने के लिए होलंटियर किया होता है उसका चोटा ब्रदर कहता है कि तुम कुछ भी करने से पहले सोचते क्यों नहीं हो तो मैं उसे यहां नहीं बुलाना चाहिए था कहता है कि तुम सही बोल रहे हो मैं कुछ भी नहीं सोचता इसका मदलब है के ने सोचा होता कि उसे prison में जाना चाहिए। या नहीं तो उसका ब्रदर प्रिजन में चला जाता और उनकी सब family देस ने सो जाती। इसके बाद वो सब डिनर करने लग जाते हैं इसके बाद वो family photo लेने वाले होते हैं तो क्रीम को यहाँ शामिल नहीं होने देते तो के भी यहाँ से निकल जाता है जब वे दोनों भार आते हैं तो क्रीम से वो sorry खेता है केको वो कैरी ओके में जाना होता है वो क्रीम को भी मना लेता है सिर्फ के ही गाना गाने लग जाता है क्रीम गाना नहीं गा सकती है जब वो इस train station पर आते है तो भुनकी train मिस हो जाती है यहाँ में दिखता है फिर से क्रीम imagine कर रही है कि वो अब चल रही है और केक के लिए गाना गा रही है वो आज बहुत खुश होती है यह जब क्रीम को घर पर छोड़ने आता है तो क्रीम उसे कहती है कि आज तुम मेरे साथ सो क्रीम कहती है कि क्या बोल रही हो क्रीम कहती है कि तुम्हें पता नहीं वो उसे intimate होने के लिए बोल रही होती है फिर के और के को इंडिमेट हो जाते है तब ही क्रीम का जो ब्रदर होता है उसे मिलने के लिए आता है बहुत ही रात हो चुकी होती है और फिर उसे मिलने के लिए आते है वो के को इंडिमेट होते होए देख लेते है यह देखने के बाद हुबा केड़ा खड़ा कर देते है न क्रिम को भी पुलिस स्टेशन में लाय हुआ होता है पर अब वो यहाँ बोल नहीं पाती। स्टेश में जब वो होती है उसकी विमारी की वज़े से कुछ भी बोल नहीं पाती। उसका statement पुलिस ओफिसर ले रहे होते हैं पर वो कुछ बोलनी पाती है तो उसकी sister-in-law ही सब statement देती है इस statement से साफ हो जाता है कि के उसका rape कर रहा था क्रिम का जो brother होता है वो केक के brother को बुलवाता है वो उनसे कहता है कि हमें court में लेकर जाने की इसे कोई भी ज़रूत नहीं है वो उनसे पैसे मांग रहा होता है पर यह brother फिर कहते है कि हमें हमारे brother को disown कर देना है वो केके लिए अब कुछ भी पेह नहीं करने वाले होते हैं क्रिम जब statement देह रही होती है तो वो बहुती डिस्टब हो जाती है पर वो कुछ कहें भी नहीं पाती क्रिम को फिर उसके brother और sister-in-law दोनों घर लेकर आते हैं उसे वो सुला देते हैं यह जब custody में होता है तो उसकी सब family उसे मिलने के लिए आती है वो पास्चर को भी लेकर आती है वो उसके लिए अप pray करने वाले होते है जब यह prayer हो रही होती है तब कि वहाँ से उठ जाता है वहाँ से भाग जाता है वो भागते भागते एक alley में आता है वहाँ के एक औरेस से फोन चुरा लेता है और वो क्रीम को call करने ही कोशिश करता है पर यह call पर यह call क्रीम उठा नहीं पाती है उसे क्रीम से मिलना आता है तो क्रीम की जो building होती है वहाँ पर वो आ चाता है वो अब staircase से directly अंदर नहीं जा सकता क्योंकि उसका brother वा होता है तब वो जाड़ पर चर जाता है क्रीम की जो window होती है उसे के पास ही जाड़ होता है वो वहाँ क्रीम को आवाज देता है उसे वो बात करना चाता है पर क्रीम यह खेड़की खोलने ही बाती उसे बात नहीं कर फिर इस पेड़ की जो ब्रांचे सो दिये वो कट करने लग जाता है वो इसी पेड़ रुकेगा ज्यादा से ज्यादा टाइम उसे मिलेगा और क्रीम से बात कर पाएगा इस वज़े से यह सब वो कर रहाता है थोड़ी देर बाद इस पेड़ से वो गिर जाता है उसे पोलि में बिन्स भी आ जाती है, क्रीम उस बिन्स को हेट करती थी, अब ये भी इस बिन्स को हेट करने लग गया है, वो कहता है कि मैं ड्रीम कर रहा हूं कि जिस दिन मैं जेल से वापस आ जाऊंगा, मैं बहुत सारा डोफू खाना चाहता हूं, जब मैं end हो जाता है, तो इस movie में हमने देखा था, कि Kate की जो family है उसे पसंद नहीं करती, और क्रिम की family ने भी उसे abandon कर लिया है फिर ये दोनों एक दूसरे से मिलते है इन दोनों में flaws होते है क्रिम को तो cerebral palsy होता है और जो Kate होता है, ये कुछ भी करता है और उसे समझ मने आता, ये उसका रेप करने के कोशिश करता है, पर ये दोनों जैसे भी है, ये एक दूसरे को accept कर लेते है, एक दूसरे को accept करने के बाद, अच्छे से वो life जी है इसलिए, वो एक दूसरे को inspire भी करते है, जैसे हमने देखा था करिम ने उसे कहा था, कि तो है जॉब लेनी चाहिए, उसे जॉब जो आदमी करते है उन्हें वो इन्वी करती है इसी वज़े से के ने अपने बदर से जॉब मांगा था जब वो केके साथ थी तो वो imagine कर रही थी, कि वो चल फिल रही है एक गाना गा रही है वो भी एक अच्छी लाइफ का सपना देखने लग गई थी यह दो फॉल्टी चारेक्टर्स एक दूसरे के साथ आये थे और अपनी लाइफ जिना चाह रहे थे पर सोसाइडे ने उसे कुछ भी नहीं करने दिया जब वो पुलिस टेशन में थे कि अगर कुछ बोलता तो वो उस पर कोई भी बिलिव नहीं करते और क्रीम कुछ बोल नहीं पाई इसी वाज़े से इन दोनों में दरार आ गई इस मूवी में उन्होंने रोमियो जुलेट इस तरह की रोमांटिक स्टोरी फिर से कहने की कोशेश की है पर इनने बहुत ही अच्छा टेक इस पर लिया है बहुत ही अलग ही मूवी थी और बहुत ही बेस लो स्टोरी थी आपको एं मूवी कैसे लगी प्लीज मुझे कॉमें बताना मैं इसे बहुत सारे मूवी लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिफिकेशन आइकोन दबाना मत भूलना तब तक के लिए थैंक यूँ और अपने आपका आप खैल रखिये